नमस्कार, खबरों की खबर में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। कृषि कानूनों के विरोध के नाम पर गणतंत्र दिवस पर हुई ट्रैक्टर परेड ने सबके भरोसे को रौंदते हुए पूरे देश को शर्मसार कर दिया। परेड में शामिल उपद्रवी तय रूट को छोड़कर दिल्ली के मध्य तक घुस आए और जमकर तोड़फोड़ की। लाल किले पर धावा बोलकर किसान आतंकवादियों ने वहां पर झंडा लगा दिया। इस दौरान रोकने की कोशिश कर रहे पुलिसकर्मियों पर पथराव करने के साथ रॉड और तलवारों से हमला किया। उपद्रवियों की करतूत ने दो महीने से चल रहे आंदोलन और इसके पीछे की मंशा पर भी बड़े सवाल खड़े कर दिए। गणतंत्र दिवस पर देश ही नहीं पूरे विश्व ने दिल्ली की सड़कों पर जो उपद्रव देखा वैसा पहले कभी नहीं देखा गया था। लाल किला एपिसोड के पांच विलनों ने देश के गणतंत्र दिवस को काला बनाकर छोड़ दिया। ये पांच विलन हैं राकेश टिकैत, Yogendra Yadav, Darshan Pal, Rajdeep Sardesai और दीप सिद्धू। सबसे पहले बात सबसे पहले विलन यानी कि राकेश टिकैत की। गणतंत्र दिवस पर प्रदर्शनकारियों ने ट्रैक्टर परेड के नाम पर देश की राजधानी में जमकर बवाल किया। हिंसा के एक दिन बाद भारतीय किसान यूनियन यानी कि बीकेयू नेता राकेश टिकैत का एक वीडियो सामने आया, जिसके बाद सवाल उठ रहा है कि क्या ये बवाल सुनियोजित था। टिकैत का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद किसान आंदोलन की मंशा भी सवालों के घेरे में है। वायरल वीडियो में राकेश टिकैत किसान नेताओं से लाठी डंडा साथ लेकर आने की अपील करते नजर आए। सोशल मीडिया पर वायरल हुए इस वीडियो में किसान नेता राकेश टिकैत कहते हुए नजर आए कि सरकार मान नहीं रही है, ज्यादा कैड़ी पड़ रही है सरकार, अपना ले आइयो झंडा, झंडा भी लगाना, लाठी गोठी भी साथ रखियो अपनी झंडा लगाने के लिए, समझ जाइयो सारी बात, तिरंगा भी लगाना, अपना झंडा भी लगाना, ठीक है। अब सब आ जाओ अपनी जमीन बचाने, आ जाओ अपनी जमीन बचाने के लिए, वरना जमीन नहीं बचनी, जमीन छीन ली जाएगी। टिकैत का वीडियो वायरल होने के बाद हिंसा के सुनियोजित षड्यंत्र को लेकर गंभीर सवाल उठ रहे हैं। देश की राजधानी में आंदोलन के नाम पर इस तरह की हिंसा से देश भर में लोगों में आक्रोश है। सोशल मीडिया पर लगातार राकेश टिकैत से लोग सवाल पूछ रहे हैं, जिस पर टिकैत का कहना है कि उन्होंने कहा था कि अपनी लाठी ले आओ। टिकैत ने कहा कि कृपया मुझे डंडे के बिना कोई झंडा दिखाएं, मैं अपनी गलती स्वीकार करूंगा। तो आप समझ सकते हैं कि इस स्वघोषित किसान नेता ने अपने सुर किस कदर बदल लिए। कभी कृषि कानूनों की हिमायत करने वाले कानूनों के खिलाफ खड़े होकर देश के सबसे बड़े गुंडे बन गए और इनकी नेतागिरी देश की गरिमा से भी कहीं ऊपर हो गई।
अब बात विलन नंबर दो यानी कि Yogendra Yadav की। पहले तो उन्होंने किसान आंदोलन पर राजनीति करने में कोई कसर नहीं छोड़ी और जब हिंसा से देश शर्मसार हो गया तो उन्हें भी शर्मिंदगी होने लगी। स्वराज इंडिया के अध्यक्ष Yogendra Yadav ने कहा कि किसानों की ट्रैक्टर परेड में मंगलवार को जो कुछ हुआ उससे वो शर्मिंदा महसूस कर रहे हैं और इसकी जिम्मेदारी लेते हैं। उन्होंने कहा कि प्रदर्शन का हिस्सा होने के नाते मैं जो चीजें हुई उनसे शर्मिंदा महसूस करता हूं और इसके लिए जिम्मेदारी लेता हूं। Yogendra Yadav ने कहा कि हिंसा किसी भी आंदोलन पर गलत प्रभाव डालती है। मैं इस समय नहीं कह सकता कि ये किसने किया और किसने नहीं किया, लेकिन पहली नजर में ऐसा लगता है कि ये उन लोगों ने किया जिन्हें हमने किसानों के प्रदर्शन से बाहर रखा है। उन्होंने आगे कहा कि मैंने लगातार अपील की कि हम तय किए गए रूट पर ही चले और इससे ना हटें। यदि आंदोलन शांतिपूर्ण तरीके से चलता है केवल तभी हम जीतने में सफल होंगे। तो देखा आपने कि किस तरह किसानों के आंदोलन की अगुवाई करने वाले नेताओं के सुर बदले हैं और उन्होंने हुड़दंग मचाने वालों से किनारा कर लिया है। अब बात करते हैं विलन नंबर तीन यानी कि Darshan Pal की। गणतंत्र दिवस पर tractor rally करने के बाद किसानों की अगली योजना संसद की ओर पैदल मार्च करने की है। ये ऐलान किसी और ने नहीं बल्कि किसान यूनियन के नेता Darshan Pal ने किया था। उन्होंने कहा था कि विभिन्न जगहों से किसान एक फरवरी जिस दिन बजट पेश होगा उसी दिन वो संसद की ओर पैदल मार्च करेंगे। Darshan Pal ने पहले ही साफ कर दिया था कि ट्रैक्टर परेड के बाद ये उनका अगला कार्यक्रम होगा, क्योंकि सरकार किसानों की मांगों को मानने के लिए तैयार नहीं है। उनका कहना था कि इतनी दौर की वार्ता के बाद भी तीनों कृषि कानून रद्द नहीं किए गए। साठ दिनों से किसान इतनी ठंडक में इन कानूनों को रद्द किए जाने की मांग को लेकर धरना देकर प्रदर्शन कर रहे हैं। अब अगला कार्यक्रम संसद की ओर मार्च किए जाने का ही बनाया गया है। कानून वहां से पास किया गया था तो हम अब वहां तक पैदल मार्च करके विरोध करेंगे। यानी कि Darshan Pal जैसे नेताओं या यूं कहें आतंकवादियों ने देश को बदनाम करने और उसकी शांति भंग करने की पूरी तैयारी कर रखी है। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो उनकी नेतागिरी कैसे चमकेगी और उन्हें नेता कौन कहेगा? देश भले ही बर्बाद क्यों ना हो जाए, इन जैसे लोगों को उससे क्या मतलब है। अब बात विलन नंबर चार यानी कि Rajdeep Sardesai की। एक ऐसे महापुरुष जो सच्ची पत्रकारिता का दावा तो करते हैं, लेकिन जब बात खुद पर लागू करने की आती है तो वो उसे भूल जाते हैं। चालीस साल का अनुभव रखने वाले राजदीप ने एक अपरिपक्व पत्रकार की तरह व्यवहार किया और गणतंत्र दिवस पर हिंसा भड़काने का काम किया। मंगलवार को किसानों की रैली निकलनी थी। किसानों ने तय रूट से अलग ट्रैक्टर ले जाने शुरू किए, यहां तक कि आईटीओ पर पहुंच गए, जो दिल्ली के लिहाज से सबसे अहम जगहों में एक है। यहां पर एक किसान की मौत हो गई। अभी तक ये साफ नहीं हुआ था कि मौत किस वजह से हुई। उसी समय Rajdeep Sardesai ने ट्वीट किया कि आरोपों के मुताबिक पुलिस की गोली से मौत हुई। उन्होंने लिखा, एक 45 वर्षीय व्यक्ति नवनीत की आरोपों के मुताबिक पुलिस फायरिंग में आईटीओ पर मौत हो गई है। किसानों ने मुझसे कहा है कि ये बलिदान बेकार नहीं जाएगा। और उसके बाद उन्होंने आखिर में लिखा, ग्राउंड जीरो। भले ही राजदीप ने अपने पोस्ट में अलेजिडली लिखा हो, लेकिन हर कोई ये जानता है कि सोशल मीडिया में इस तरह के ट्वीट का असर कैसा होता है, किस कदर होता है। ये बेहद भड़काऊ ट्वीट था और ये खबर बाद में फेक निकली। उसके कुछ समय बाद राजदीप ने दो ट्वीट किए। पहले में एक वीडियो था जिसमें एक ट्रैक्टर पलटता हुआ दिख रहा था। राजदीप ने लिखा कि वीडियो से साफ है कि मौत दुर्घटना से हुई। इसमें उन्होंने लिखा, आंदोलनकारी दावा कर रहे हैं कि नवनीत सिंह की मौत दिल्ली पुलिस की गोली से हुई जब वो ट्रैक्टर पर थे, लेकिन ये वीडियो साफ दिखाता है कि ट्रैक्टर पुलिस बैरिकेडिंग तोड़ने की कोशिश में पलट गया था। किसान आंदोलनकारियों का आरोप सच नहीं है, पोस्टमार्टम का इंतजार। अगले ट्वीट में उन्होंने पुलिस की तारीफ की कि कैसे पुलिस ने संयम बनाए रखा और ऐसा कोई सबूत नहीं मिला जिससे साफ होता है कि पुलिस ने कोई भी गोली चलाई हो। राजदीप ने ये सब तो लिख दिया, लेकिन माफी नहीं मांगी। जिस फेक न्यूज और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से लड़ाई का दावा वो करते हैं, उन्होंने भी एक फेक न्यूज फैलाने का काम किया। जब ये साबित हो गया कि खबर फेक है, झूठी है, तो भी माफी मांगने की उन्होंने जरूरत नहीं समझी। Twitter पर राजदीप के 9 मिलियन यानी कि 90 लाख फॉलोअर्स हैं। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उनके एक ट्वीट की पहुंच कितनी होगी। और ये भी अहम है कि बेहद संवेदनशील समय पर उन्होंने ये ट्वीट किया जो किसानों को या उनके समर्थकों को हिंसा भड़काने पर उतारू कर सकता था। आखिर में बात विलन नंबर 5 यानी कि दीप सिद्धू की, जो कि एक खालिस्तानी समर्थक हैं, जिन्होंने देश को बदनाम करने के लिए एक ऐसा कारनामा किया जो आज तक ना किसी ने किया और शायद ही कोई आगे ऐसा कुछ करेगा। 26 जनवरी को किसानों की ट्रैक्टर परेड के दौरान लाल किला पर एक धार्मिक झंडा फहराया गया, जिसके बाद किसान आंदोलन को लेकर हर तरफ से सवाल उठने लगे। इसी मामले को लेकर पंजाबी फिल्मों के एक्टर दीप सिद्धू का भारी विरोध हो रहा है। उन पर आरोप लगे कि जब लाल किला पर धार्मिक झंडा फहराया गया तब वो वहां मौजूद थे और उन्होंने लोगों का साथ दिया। हर तरफ से घिरे दीप सिद्धू ने भी अब ये स्वीकार किया कि जब लाल किला पर निशान साहिब का झंडा फहराया गया तब वो वहां पर मौजूद थे। हालांकि उन्होंने ये कहकर अपना बचाव भी किया कि उन्होंने और उनके समर्थकों ने तिरंगे झंडे को वहां से हटाया नहीं था। सिद्धू ने कहा कि निशान साहिब का झंडा फहराना विरोध का एक सांकेतिक तरीका था। दरअसल निशान साहिब सिख धर्म का प्रतीक है और इस झंडे को सभी गुरुद्वारा परिसरों में लगाया जाता है। दीप सिद्धू पर आरोप है कि उन्होंने किसानों को लाल किला की तरफ मार्च करने के लिए उकसाया। सिद्धू ने Facebook पर पोस्ट किए गए एक वीडियो में दावा किया कि वो कोई योजनाबद्ध कदम नहीं था और इसे कोई सांप्रदायिक रंग नहीं दिया जाना चाहिए, जैसा कट्टरपंथियों द्वारा किया जा रहा है।
इस सब के बावजूद डैमेज कंट्रोल के लिए इन स्वघोषित किसान नेताओं ने अपनी गलती ना मानते हुए बेशर्मी से अपना बचाव किया और इस पूरी घटना से पल्ला झाड़ने की कोशिश की। लेकिन केंद्र सरकार और दिल्ली पुलिस के सामने इन किसान आतंकवादियों की दाल नहीं गली और इनके खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई। साथ ही इन गुंडों के तिहाड़ जाने का रास्ता भी तय हो गया। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।